तेजस्वी यादव को मुख्यमंत्री बनने की इतनी जल्दी है कि भाई साहब नीतीश कुमार को जल्द से जल्द प्रधानमंत्री बना देना चाहते हैं। तेजस्वी यादव को लगता है कि नरेंद्र मोदी साहब अभी क्यों नहीं अपने कुर्सी से हट जाते हैं ताकि तेजस्वी जी नीतीश कुमार की ताजपोशी कर दें और उसके बाद स्वतः बिहार के CM की कुर्सी तेजस्वी यादव के पास आ जाए। हम शुरू से यह बात कह रहे हैं कि महागठबंधन में जब नीतीश कुमार की एंट्री हुई है तो इसी बात पर डील हुई है कि नीतीश कुमार अब देश की राजनीति करेंगे और आरजेडी के युवा तुर्क कहे जाने वाले तेजस्वी यादव बिहार को चलाएंगे। समय समय पर तेजस्वी यादव और उनके नेता ये बयान देते रहे हैं, लेकिन अब लगने लगा है कि तेजस्वी यादव जल्द से जल्द चाहते हैं कि नीतीश कुमार को विपक्ष के सारे लोग मिलकर पीएम का कैंडिडेट घोषित कर दें, नीतीश कुमार स्वयं केंद्र में जाकर राजनीति शुरू कर दे, क्योंकि देखिए 22 का अंत हो गया, 24 में चुनाव है और उसके बाद स्वतः जो CM की कुर्सी है बिहार की वो तेजस्वी यादव के पास आ जाएगी। और तेजस्वी यादव जिस चीज के लिए इतना मोडस ऑपरेंडी के तहत दिमाग लगा रहे हैं, हो सकता है कि तेजस्वी यादव बिहार के नए नवेले उप मुख्यमंत्री से मुख्यमंत्री बन जाए। तेजस्वी यादव ने बयान दिया है, क्या बयान दिया है? उन्होंने कहा है कि देखिए विपक्ष अगर मिलजुल कर सोचे तो नीतीश कुमार सबसे शानदार पीएम कैंडिडेट हो सकते हैं। आप समझिएगा इस बात को, महागठबंधन की सरकार को बने हुए जुम्मा जुम्मा एक महीना भी नहीं हुआ और तेजस्वी यादव के साथ साथ आरजेडी के सारे लोग मंत्री विधायक ये कहने लगे हैं कि नीतीश कुमार तो भाई पीएम मटेरियल है, उनको सैंतीस साल का प्रशासनिक अनुभव है, पचास साल से सामाजिक जीवन में है और इसके अलावा कई बातें आरजेडी के द्वारा कही जा रही है जिसका एक ही मतलब है कि नीतीश कुमार को अब केंद्र की राजनीति करनी चाहिए। आप समझिएगा, सरकार का बदलना, सरकार का बनना और उसके बाद ये सब होना कहीं ना कहीं ये साबित करता है कि नीतीश कुमार से शायद इसी बात पर डील हुई है कि 2025 के पहले तक हम बिहार संभालेंगे, उसके बाद हम चल जाएंगे केंद्र में राजनीति करने और उसके बाद हम पीएम वीएम वाला काम करेंगे और आप करिएगा बिहार के CM का काम। मतलब ये कि तेजस्वी यादव को ये साफ साफ कहा गया है कि देखिए आप हैं बिहार के भविष्य और हम चल जाएंगे केंद्र में और वैसे भी मेरी राजनीति पूरी हो चुकी है। बहरहाल तेजस्वी यादव ने कैसे कहा है ये समझ लीजिए आप। तेजस्वी यादव कहते हैं कि देखिए सैंतीस वर्ष से ज्यादा आ, का संसदीय और प्रशासनिक अनुभव है नीतीश कुमार को। उन्होंने कहा कि देखिए जयप्रकाश नारायण और आरक्षण आंदोलनों में उन्होंने भाग लिया है। उसके बाद वो तेजस्वी यादव नीतीश कुमार के पास कहते हैं कि जमीन पर अपार समर्थन है। उसके बाद वो कहते हैं कि भाजपा का साथ छोड़कर नीतीश कुमार के राजद के साथ आने के बारे में तेजस्वी ने यह भी कहा कि वो समाजवादी विचारधारा के लोग हैं और समाजवादी विचारधारा के लोग का जो लास्ट मोटिव होता है, जो उनका विजन होता है, वो एक ही होता है, लोगों की तरक्की। उसके बाद उनसे सवाल पूछा गया कि भाजपा कह रही है कि फिर से जंगल राज आ गया है। तेजस्वी यादव कहते हैं कि देखिए, सारी विपक्षी पार्टियों का एक होना कहीं ना कहीं शुभ संकेत है और ये बता रहा है कि अब सारी पार्टियां घुटने नहीं टेकेंगी और भाजपा का मुकाबला करेंगी। भाजपा ये सब सहन नहीं कर पा रही है, इसीलिए जंगल राज का बात कह रही है। लेकिन मिला जुला कर सबसे बड़ी जो बात है वो है ये है कि तेजस्वी यादव खुद और तेजस्वी यादव की पार्टी ये चाहती है कि अब नीतीश कुमार शिफ्ट हो जाए। मतलब ये कि नीतीश कुमार कैसे भी केंद्र की राजनीति करने लगे, उनको बिहार से वापस भेज दिया जाए और जैसे ही नीतीश कुमार बिहार से केंद्र की तरफ रुख करेंगे, आपको और हमको पता है कि फायदा किसको होगा। फायदा सीधा सीधा तेजस्वी यादव को होगा। तेजस्वी यादव बनेंगे उप मुख्यमंत्री से मुख्यमंत्री और नीतीश कुमार चल जाएंगे केंद्र में राजनीति करने। बहरहाल देखिए, ललन सिंह के द्वारा भी कहा जा चुका है कि नीतीश कुमार अभी विपक्ष को इकट्ठा करने में लगे हैं और वक्त आएगा तो इस बात का डिसीजन होगा कि वो पीएम के चेहरा होते हैं कि नहीं होते हैं। एक और बात कहा जा रहा है कि नीतीश कुमार को राष्ट्रपति या उपराष्ट्रपति बनने का मन था और जब भाजपा वालों ने ऐसा नहीं किया तो नीतीश कुमार ने भी इस बात को अपने ईगो पर लिया और इस बात के लिए ठान लिया कि अब हम भी केंद्र की राजनीति सही तरीके से करके दिखाएंगे और 2024 में नरेंद्र मोदी को मजा चखाएंगे। नीतीश कुमार जब जिस दिन अपना शपथ लिए थे आठवीं बार मुख्यमंत्री बनने का, उस दिन भी उन्होंने कहा था कि देखिए जो 24 में, जो 14 में आए थे वो 24 में आएंगे कि नहीं, इस पर संशय है। मतलब ये कि नीतीश कुमार भी इस बात को कहीं ना कहीं हवा दे रहे हैं कि वो केंद्र की तरफ शिफ्ट हो सकते हैं और अब तेजस्वी यादव की एक फौज इस बात में लग गई है कि नीतीश कुमार को जल्द से जल्द केंद्र की तरफ शिफ्ट किया जाए। बहरहाल ये कब होता है, कैसे होता है, हम आपको कोई खबर आएगी तो बताएंगे। बाकी आप janta junction देखते रहिए। बहुत बहुत धन्यवाद।